तो इस साल वीवो वाले आप लोगों को आई थिंक बहुत इंप्रेस कर रहे होंगे, स्पेशली इनकी जो सीरीज़ है टी नाम से जो फ़ोन आते हैं इस सीरीज़ के अंदर T3, T3 Pro, ये आपको बहुत इंप्रेस कर रहे होंगे। बहुत बैलेंस्ड फ़ोन है इसलिए, एंड आई थिंक ये फ़ोन आपको और इंप्रेस करेगा। ये है vivo T3 Ultra और ये परफॉर्मेंस सेंट्रिक एक बहुत बैलेंस्ड फ़ोन होने वाला है। तीस हज़ार के नीचे आपको ये मिल जाएगा और उन्नीस तारीख से आप इसे खरीद सकते हो। बट क्या आपको खरीदना चाहिए? वैसे तो ये unboxing वीडियो है, लेकिन आई थिंक इसमें आपको बहुत आंसर मिल जाएंगे। फिर भी आप इस फ़ोन में बहुत इंटरेस्ट करोगे तो इस फ़ोन को एज अ मेन फ़ोन भी यूज़ करूँगा। तो कमेंट सेक्शन में बता देना अगर इसका कंप्लीट रिव्यू भी चाहिए होगा। होप आप लोग को वीडियो अच्छा लगे। पहली बार इस चैनल पर आए हो, मेरा नाम है प्रभ विर्क, प्लीज सब्सक्राइब करना अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है। पहले unboxing चेक करो। इस तरीके का आपको बॉक्स मिलेगा। सबसे टॉप पे आपको ये फ़ोन रखा हुआ मिल जाता है, इसके नीचे आपको इसका कवर रखा हुआ मिलेगा और आपको एक फास्ट चार्जर मिल रहा है और एक टाइप सी केबल भी मिल जाती है। येस, बॉक्स के अंदर आपको सब कुछ मिलता है, कुछ भी आपको अलग से नहीं खरीदना है। इवन डिस्प्ले पे ना स्क्रीन प्रोटेक्टर भी लगा के दिया कंपनी ने, तो आपको डे वन पे टेम्पर ग्लास वगैरह ढूंढना नहीं पड़ेगा। तो बॉक्स कंटेंट के अंदर वीवो वालों ने अच्छा काम किया है। अब देखो डिज़ाइन, आई थिंक ये और इंप्रेस करेगा आपको पूरा। पहले तो ये जो फिनिश है ना, जो कलर है इस फोन का, वो मुझे बहुत अच्छा लगा। यहाँ पे आपको दो कलर ऑप्शन मिल रहे हैं। जो फिनिश है ना इसका, वो मैट फिनिश है, तो इसकी वजह से इसका जो डिज़ाइन है ना एकदम क्लीन रहता है, आपको साफ वगैरह करने की जरूरत नहीं है। और ये एक प्रीमियम फोन है क्योंकि आपको पीछे ग्लास बैक मिल रहा है और बहुत ही प्रीमियम फील हो रहा है हाथ में। वैसे इसका कैमरा मॉडल भी आपको बहुत इंप्रेसिव फील हुआ, काफ़ी यूनिफॉर्म एक कैमरा मॉडल है। और इस कैमरा मॉडल को ध्यान से देखोगे ना तो इसके चारों तरफ आपको मेटल रिंग भी मिलेगी, अच्छा लग रहा है ये भी। वैसे इस फोन को मैं साइड से आपको दिखाना चाहता हूँ। इस फोन में पाँच हज़ार पाँच सौ एम एच बैटरी है एंड इतनी बड़ी बैटरी होने के बावजूद भी ये फोन स्लिमेस्ट फोन हो जाता है इस प्राइस के अंदर। बहुत मस्त काम किया है। कर्व डिस्प्ले है, कर्व्ड आपको इसमें बैक मिलता है, तो हाथ में काफी अच्छा फिट हो रहा है। तो प्रीमियम मटेरियल भी है, दिखने में भी अच्छा है और काफी कंफर्टेबल आपको फोन फील होगा। डिजाइन अच्छा है इस फोन का, लेकिन जैसे मैंने स्टार्टिंग में बताया था, एक परफॉर्मेंस सेंट्रिक बहुत बैलेंस्ड फोन है। तो परफॉर्मेंस देखो इस फोन की। मीडियाटेक का nine thousand two hundred plus processor मिल जाता है। ये फोर एन एम बेस्ड प्रोसेसर है, L P D R five X RAM और U F S three point one की स्टोरेज है। यहाँ पे आपको दो स्टोरेज वेरिएंट्स मिलते हैं। एंड सीधे मैं आपको इसका एंटूटू स्कोर्स दिखाता हूँ। पंद्रह लाख इसके एंटूटू आते हैं, जिसकी वजह से मोस्ट पावरफुल कर्व डिस्प्ले वाला फोन बन जाता है अपने प्राइस के अंदर। एंड सीधे आपको रियल लाइफ टेस्ट दिखाता हूँ। देखो बैकग्राउंड से हमने सब कुछ क्लोज कर दिया है, पहली बार भी ऐप ओपन कर रहे हैं एंड देखो कितनी अच्छी इसकी ऐप ओपन टाइम्स है। जितने भी ऐप्स हम खोलते हैं ना बार बार छोटे छोटे, जितनी भी आप मल्टीटास्किंग करते हो, काफी फास्ट, काफी रिस्पॉन्सिव फील होती है और सब के सब ऐप्स जो है वो रैम में रहते हैं। और हाँ, यहाँ पे आपको रैम एक्सटेंड वाला फीचर, जिसके थ्रू आप रैम बढ़ा भी सकते हो। जैसे मेरे पास बारह जी बी रैम है तो बारह जी बी रैम आप और बढ़ा सकते हो, वो वाला भी फीचर मिल जाता है। लेकिन गेमिंग इस पर आप ज़्यादा करने वाले हो तो bgmi के अंदर ये फ़ोन एच डी आर के अंदर भी एक्सट्रीम सपोर्ट करता है एंड वहाँ पे भी बहुत स्टेबल परफॉर्मेंस है। टच रिस्पॉन्स वगैरह बहुत ही कमाल का है। और bgmi वगैरह खेलते हो तो वहाँ पे अल्ट्रा एफ पी एस का भी आपको सपोर्ट मिल जाता है एंड उसके अंदर तो गेमिंग आपकी बहुत अच्छी हो रही है। और अगर आप जैरो प्लेयर हो ना, यहाँ पे जैरो सेंसर भी दिया है एंड उसके अंदर भी बिल्कुल डिले नहीं है। तो सीरियसली इस फोन की परफॉर्मेंस बहुत ही कमाल की है, आपको बहुत इंप्रेस करेगा ये परफॉर्मेंस में। एंड इसकी वजह से फोन और बैलेंस बन जाता है क्योंकि इसकी डिस्प्ले भी देखो आप सामने से, तो यहाँ पे आपको एक वन पॉइंट फाइव के रेजोल्यूशन वाली सिक्स पॉइंट सेवन एट इंच की three D curved AMOLED display मिल रही है। इस पर पहले तो कलर एक्यूरेसी मुझे फील हुआ कि वीवो वालों ने बहुत अच्छा काम किया है, डिटेल्स बहुत अच्छी है। और हाँ, यूट्यूब में ना ये क्योंकि H D R ten प्लस भी सपोर्ट करता है, तो आप 4K के साथ साथ HDR में वीडियो प्ले कर सकते हो। इवन नेटफ्लिक्स के अंदर आपको वाइडवाइन L1 का भी सपोर्ट मिलता है और डिस्प्ले यूज करने में काफी स्मूथ है। वन ट्वेंटी हर्ट्ज का आपको यहाँ पे रिफ्रेश रेट मिलता है। टच रिस्पॉन्स वगैरह मैंने गेमिंग में बताया वो भी काफी अच्छा है। और इवन डिस्प्ले के अंदर ही आपको इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर मिलता है जो कि हर बार और काफी फास्ट काम कर रहा है। वैसे डिस्प्ले ब्राइट बहुत हो रही है, जैसे मैंने बताया HDR का प्रॉपर सपोर्ट है यहाँ पे, तो आप बाहर लेके जाओगे इसमें चार हज़ार पाँच सौ निट्स की पीक ब्राइटनेस मिलती है, आसानी से आप डायरेक्ट सनलाइट में यूज कर सकते हो। तो मल्टीमीडिया एक्सपीरियंस के लिए जो दो चीज़ें चाहिए, डिस्प्ले और परफॉर्मेंस, वो तो दोनों इसमें अच्छी है। लेकिन स्पीकर्स का क्या, देखो स्पीकर्स के अंदर यहाँ पे आपको स्टीरियो स्पीकर मिल रहे हैं एंड ट्रस्ट मी वो बेस भी प्रोड्यूस कर रहे हैं। डिटेल्स बहुत अच्छी है, लाउडनेस बहुत अच्छी है, क्लियरिटी उनमें अच्छी है, आपको साउंड क्वालिटी बहुत इंप्रेस करेगी। तो ओवरऑल मल्टीमीडिया एक्सपीरियंस के लिए ये फोन काफी आपको पसंद आएगा। वैसे हाँ, यहाँ पे आपको वॉल्यूम बूस्ट वाला भी फीचर है, जैसे आप वॉल्यूम और इंक्रीज करोगे तो टू हंड्रेड परसेंट तक आप वॉल्यूम बूस्ट कर सकते हो। ये काफी मस्त चीज है अगर आप कॉल्स वगैरह पे होते हो और हैंड फ्री यूज कर रहे हो ना, तो अगर आप क्राउडेड एरिया में हो तो वहां पे काफी काम आएगा। खैर बैटरी का तो आपको ऑलरेडी पता है पाँच हज़ार पाँच सौ एम एच बैटरी है, लेकिन चार्जर भी इसका ना अस्सी वॉट का आपको फास्ट चार्जर मिल रहा है। ओवरऑल इसका ये जो कॉम्बिनेशन है बैटरी और चार्जर का वो भी आपको इंप्रेस करेगा। खैर अभी तक आपको ये वीडियो भी इंप्रेस कर रही है तो तीन कॉम्बिनेशन आप हिट कर देना, लाइक शेयर एंड कमेंट, इससे वीडियो काफी चल जाएगी। वैसे कनेक्टिविटी के अंदर भी यहाँ पे आपको आठ फाइव जी बैंड्स मिलते हैं, फाइव जी मस्त चल रहा है, five G plus V O N R वगैरह सब आपको मिल जाता है, वाईफाई सेवन का भी आपको सपोर्ट मिलता है और इवन यहाँ पे ए आई सुपर लिंक जैसा भी फीचर है। वीवो ने बताया यहाँ पे थ्री सिक्सटी डिग्री एंटीनाज यहाँ पे यूज किए गए, तो नेटवर्क रिसेप्शन भी अकॉर्डिंग टू वीवो बहुत मस्त रहने वाला है। वैसे सिम स्लॉट के अंदर आपको यहाँ पे दो सिम का ऑप्शन मिलता है और दोनों यहाँ आप ड्यूल फाइव जी यूज कर सकते हो। और यहाँ पे आपको ड्यूल माइक भी मिल जाते हैं ऊपर नीचे। कॉल क्वालिटी बहुत मस्त है, चुपके से कॉल रिकॉर्डिंग करनी है, वीवो का डायलर है वो भी आप कर सकते हो। तो नेटवर्क और कनेक्टिविटी में भी आपको ये फोन पसंद आएगा। लेकिन एक और चीज़ है जो बहुत फोन को बैलेंस बना देती है, वो कैमरा है एंड आई थिंक ये भी आपको अच्छा लगेगा। यहाँ पे आपको मेन कैमरा फिफ्टी एम पी का सोनी I am x nine twenty one sensor मिल रहा है, इसमें ओ एस भी प्रेजेंट है, एट एम पी का अल्ट्रावाइड है और स्टूडियो क्वालिटी ऑरा लाइट भी यहाँ पे प्रेजेंट है। पहले आप डे टाइम की कुछ फोटोज देखना, आपको कलर एक्यूरेसी इस फोन की बहुत इंप्रेस फील होगी। इस कैमरे के जो सोनी सेंसर के कलर्स है ना वो बहुत अच्छे लग रहे हैं, कलर्स और स्किन टोन्स आपको काफी इंप्रेसिव फील होंगे। फिर डिटेल्स के अंदर क्योंकि आप टू एक्स में भी जूम कर सकते हो यहाँ पे, तो साइड बाय साइड कुछ वन एक्स और टू एक्स वाली फोटोज देखना, डिटेल्स आपको इसके मेन कैमरे से काफी अच्छी मिलती है। और मेनली आप टू एक्स को यूज करोगे पोर्ट्रेट शॉट्स खींचने के लिए, तो आप टू एक्स वाले कुछ पोर्ट्रेट शॉट्स भी देखो, यहाँ पे भी कलर स्किन टोन्स काफी अच्छे हैं, लेकिन एज डिटेक्शन जो मेन होता है ना वो भी आपको काफी इंप्रेसिव फील होता है। अब वीवो वाला जनरली अपने पोर्ट्रेट शॉट्स के अंदर काफी ढेर सारे फिल्टर्स देते हैं। मैंने ट्राई किया था एक फेस्टिवल वाला, इसमें ऑरा लाइट भी यूज हो रही है। आपके आसपास बहुत लाइट्स वगैरह होंगी या फेस्टिवल में खींचोगे तो एक कस्टम लट ही अप्लाई कर देता है। इवन इसमें दो फिल्टर्स भी हैं, डे और लाइट वाले, तो मैंने डे टाइम में और लो लाइट में भी पोर्ट्रेट शॉट्स खींचे। इवन लो लाइट के अंदर भी काफी इंप्रेसिव पोर्ट्रेट शॉट्स खींच रहा है। तो लो लाइट की बात करते हैं, इवन लो लाइट के अंदर आप देखो वन एक्स और टू एक्स वाली फोटोज देखना, लो लाइट की पहले तो इमेजेस बहुत ब्राइट आ रही है, टू एक्स के अंदर भी आपको डिटेल्स मिलती है, कलर स्किन टोन्स यहाँ पे भी बहुत कमाल के हैं एंड आपको एक कैमरा इंप्रेस करने वाला है। खैर इवन इसका मेन कैमरा आपको और इंप्रेस करेगा क्योंकि यहाँ पे ओएस भी प्रेजेंट है और ये फोन बहुत पावरफुल है ना, तो फोर के में आप सिक्सटी एफ पी एस पे वीडियो शूट करना और आपको एकदम स्टेबल ये वीडियो बना के देगा। बहुत इंप्रेसिव इसकी वीडियो बन रही है। वैसे इवन अल्ट्रा वाइड भी अच्छा काम कर रहा है। डे टाइम में इसकी लाइट कंट्रोल वगैरह बहुत अच्छा है, आपको स्किन टोन्स कलर्स यहाँ पे भी काफी अच्छे मिलते हैं। लो लाइट के अंदर भी काफी ब्राइट इमेजेस खींच रहा है। लेकिन आई थिंक इसके बाद आपको ये फोन और इंप्रेस करने वाला है, क्योंकि यहाँ पे आपको सेल्फी कैमरा जो है फिफ्टी एम पी का ग्रुप सेल्फी कैमरा आपको मिलता है। ग्रुप सेल्फी कैमरा क्यों यूज किया, क्योंकि यहाँ पे ऐसा भी ऑप्शन है जिससे सेल्फी कैमरे से आप बहुत वाइड फोटोज खींच सकते हो। देखो नॉर्मल फोटोज तो बहुत ही अच्छी आ रही है, उसमें आपको डिटेल्स अच्छी मिल रही है, कलर स्किन टोन्स अच्छे मिल रहे हैं, फिफ्टी एम पी का आपको कैमरा मिल रहा है, लेकिन आप एक वाइड फोटोज भी खींच सकते हो और काफी वाइड सेल्फी कैमरा हो जाता है, उसमें डिटेल्स भी आपको काफी अच्छी मिल रही है। अच्छा, इसमें भी आप पोर्ट्रेट शॉट्स खींचते हो, उसमें भी एज डिटेक्शन अच्छा है और लो लाइट की कुछ फोटोज देखो वो भी बहुत ब्राइट आ रही है, उसमें भी आपको स्किन टोन्स कलर्स बहुत अच्छे मिल रहे हैं। लेकिन आई थिंक ये फोन आपको और कैमरे में इंप्रेस करने वाला है, क्योंकि फ्रंट कैमरे से भी आप फोर के में सिक्सटी एफ पी एस में एकदम स्टेबल वीडियो बना सकते हो। तो ये बहुत कम फोन है जो बैक और फ्रंट कैमरे से फोर के में सिक्सटी एफ पी एस पे आपको स्टेबल वीडियोस बना के दे। ओवरऑल कैमरा आपको बहुत इंप्रेसिव फील होगा। सारी फोटोज मैंने गूगल ड्राइव में सेव कर दिए हैं। जैसे मैंने स्टार्टिंग में कहा था, बहुत बैलेंस फोन इन लोगों ने बना दिया है, कैमरा भी इन लोगों ने इंप्रेसिव रखा है। खैर इवन वीवो वालों ने यहाँ पे एआई फीचर भी ऐड करके दिए हैं, जैसे आपको यहाँ पे एआई इरेजर मिल जाता है, सिंपल सर्कल करोगे कोई भी अनवांटेड ऑब्जेक्ट को एंड उसे एआई के थ्रू ही एकदम रिमूव कर देगा। काफी मस्त काम कर रहा है। वैसे आपको एआई फोटो एनहांस वाला भी फीचर मिलता है, काफी फोटोज ब्लरी वगैरह आ जाती है ना, तो अपने आप ही एआई का यूज करना उसमें डिटेल ऐड कर देगा। तो ये भी कैमरे के अंदर आपको काफी मस्त फीचर मिलते हैं। वैसे एक चीज रह गई, स्टार्टिंग में मैंने आपको इसका डिजाइन बताया था, लेकिन बिल्ड में भी फोन बहुत प्रीमियम है। देखो आपको फ्रंट डिस्प्ले के अंदर शॉर्ट ग्लास की प्रोटेक्शन मिल जाती है और ये फोन I P sixty eight की रेटिंग भी लेके आता है। पानी वगैरह में आपसे गलती से ये फोन गिर जाएगा तो भी ये फोन सर्वाइव कर जाएगा। तो हाँ, बिल्ड के अंदर भी ध्यान दिया है। खैर सॉफ्टवेयर के अंदर ये phone latest fun touch OS 14 पे चल रहा है, जो कि बेस्ड है एंड्रॉइड 14 पे। यहाँ पे आपको दो मेजर अपडेट मिलेंगे और तीन साल तक सिक्योरिटी अपडेट मिलेंगे। वैसे यहाँ पे आपको ब्लोटवेयर मिलता है जो कि सबके सब अनइंस्टॉल हो जाता है। हॉट गेम्स हॉट ऐप्स भी हैं, सिंपल होल्ड करके सेटिंग में जाना, उन्हें आप ऑफ कर सकते हो। उसके अलावा सॉफ्टवेयर काफी स्टेबल आपको फील होगा, एनिमेशंस वगैरह भी अच्छे हैं, फीचर सारे हैं, ऐप लॉक है, ड्यूल ऐप्स है, ऐप हाइड वगैरह कर सकते हो। स्लाइड बार जैसा भी फीचर आपको मिल जाता है। कॉल रिकॉर्डिंग का मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया। वैसे यहाँ पे आपको स्टूडियो क्वालिटी जो ऑरा लाइट मिल रही है ना, उसको भी आप डायनेमिक लाइट जैसा एक फीचर है इसमें, तो इसमें आप कॉल्स वगैरह करोगे या म्यूजिक वगैरह सुनोगे या नोटिफिकेशन वगैरह आएगी, उसे भी ब्लिंक करने जैसा फीचर है, ये भी आपको पसंद आएगा। तो हाँ, फीचर्स बहुत सारे हैं एंड अभी तक आई थिंक आपको ये फोन पसंद आ ही गया होगा। तीस हजार के आसपास इन लोगों ने बहुत अच्छा फोन बनाया है। मोस्ट पावरफुल कर्व डिस्प्ले वाला फोन बन गया है। पाँच हज़ार पाँच सौ एम एच बैटरी होने के बावजूद भी ये स्लिमेस्ट फोन बन जाता है। कैमरा इंप्रेसिव है, डिस्प्ले अच्छी है, परफॉर्मेंस अच्छी है, बैटरी चार्जर आपको अच्छा मिल रहा है। पर्सनली मुझे इसमें कमी फील हुई नहीं, बहुत कम ऐसे फोन आते हैं। खैर इसे आप उन्नीस तारीख से ले सकते हो। जो भी ऑफर्स वगैरह हैं, बैंक ऑफर्स वगैरह सब आपको मैं स्क्रीन पे शो कर रहा हूँ। लिंक्स वगैरह सारी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाती है एंड आई थिंक आप खरीद सकते हो इसे। फिर भी अगर आपको इस फोन का कंप्लीट रिव्यू चाहिए तो आप बता देना कमेंट सेक्शन में, मैं इसका कंप्लीट रिव्यू भी लेके आ जाऊंगा। होप आप लोग को वीडियो अच्छी लगी हो। मैं ऐसी सिंपल वीडियोस बनाता हूँ स्ट्रेट टू द पॉइंट, ताकि आपका टाइम वेस्ट ना हो, आप आसानी से डिसीजन ले सको। तो please like share comment and subscribe कर देना, इससे वीडियो भी चल जाएगी और आप लोगों को ऐसी मस्त मस्त वीडियोस मिलती भी रहेंगी। मिलते हैं आप लोग अगली वीडियो में। Thanks for watching and for all.